यूपेपर अनुसार नेपाल को एकॉनामी लाई 2030 समय मैं 100 बिलियन डॉलर पूरा हमे वहने डार्वेट सड़ करईु रतिसको रोड्र मैप दॉयर गरियो नेपाल 100 बिलियन का अर्थत अंत्रा बनना मैं कुनी संगया सॉय न dłum वनी रहादा हन्रेड बिलियन डॉलर को अर्था तंत्र को सरी था फन्ने प्रस्न तो पेलाई मात्रा ना वारा और ए ठुला एकोनोमिस लागने गर सा नई साल के शुरुआत में अपने देखा निपाल ने काफी सारे चीजों के बारे में बात की चाहे वो रेल नेटफर्क हो हो चाहे वो पोगड़ा का इंटरनेशनल एरपोर्ट हो और और भी बहुत सारे प्रोजेक्ट्स हैं जो निपाल की नए प्राइम इनिरस्टर इसको बनाने वाला है हम आज बात करने वाले हैं निपाल की एकोनमी के बारे में और निपाल की जीडिपी 2030 तक क्या 100 बिलियन मा हाँ जा सकती है निपाल 2030 तक क्या क्या अचीब कर सकता है तो इस प्रोजेक्ट के वारे में बात करते हैं और रेपोर्ट देखते हैं काफी इंटरस्टिंग रेपोर्ट है फिर आपके साथ बात करते हैं 2019 मा फ्रेरी नेपाल मा फाइब यर प्लान अन्बिल बायो नेपाल को 15 फाइब यर प्लान जाहा सरकारले दुएज़ चोबिस सम्मा मा नेपाल को आर्थिक ब्रिदीदर 10.3 प्रतिसत सम्मा पूर्याउने भनेर पेपर सार्वाजनी करयो तरह यो पेपर पबलिस भायकु के नेपाल मा लोगडाउन शुरू बायो कोबिद नाइटिन ले गर्दा मांचे अरु घर बित्र थिये ज़सका कारणड देशको एकनोमिक अक्टिविटीज अल्मस ठप पने थियो नेपाल मा कोबिद नाइटिन को असर अपेक्सिया गरे बंदा गहीरो इस्तर्मा मा समय बित्तै जादा आर्थिक ब्रिद्दी दर को लक्षय माथी गोई रागो थियो तर साचे अर्थ तंत्र वने ओरालो लागी रागो थियो 2020 को क्वाटर फोर रद 2021 को क्वाटर वान मा देशको GDP नेगेटिव देखिये गो थियो UNDP को इस्तर्डिय अनुसार मार्च रव में दुईमय नाको लगडाण मा नेपाल बर पाच जाना इंप्लोईज बराबर तीन जाना ले जागिर्गुमाई सवयगा थिये मांचे अर्व लगडाण को बिरोद गर्दे बाहिर निसकीन थाली सक्या थिये आर्थिक ब्रिद्दे दर लाई 15 फाइबियर प्लान को लगच संग्संग लईजानात निक्के ने गारो देखिन थियो कसरी अर्थ तंत्र जोगाउने बनने विशैलाई लियराने लोगडाउन खोलने या न खोलने बनने कुरामा बिवाद बईरा थियो COVID-19 पची बिस तारे अर्थ तंत्र खुल देए थियो ते तिके माई यूक्रेन वारले फेरी तियो स्लोडाउन लाई निरन तरता दियो Crudewell को सप्लाई गटे संक्संगे करेंची को वैलू गटनू, इंट्रेस रेट बननू रफोड इन्फ्लेशन ले गड़दा देशको एकोनोमी चलाउन ता परगो कुरा मांचे लाई बास्ना गारवई राथियो ये सरी अर्थ तंत्रलाई 2024 को लाग्चे सम्मा पूरावना वने सम्भवने देखिन थिये न तर राजनितिक दलारूले वने पाजबर समान नेपालाई सिंगापूर बनावने वने रा सापना देखाय रा थिये प्रतिने दी सबा निर्वाचन अगिने नेका पाय एमाले ले अबको पाजबर समा नेपाल को अर्थ तंत्रलाई एक से खरवपूर पूर्योंने रा परके बिटा इनकम तिन लाग समा पूर्योंने वने रा गोशना पत्र सार्वाजनिक गर्यों पूल ग्राज ताउत्पादन GDP लाई आगामी पांच बर्ष बित्र रू एक से खरवपूर्योंने नेपाली को अउसत प्रतिवेक्ति आमदानी रू तिन लाग अर्था 24 अमेरिके ड़लर पूर्याई नेशा अईले को 48 खरवा को अर्था तंत्र लाई पांच बर्ष अमाई एक से खरवा पूर्याउना हरेक बर्ष पन्दर प्रतिशत मन्दा बड़िले ग्रोगार्न बर्ष जुन ग्रोथ रेट नेपाल ले अईले समध देखे के इस हाई ना एप्रेल 2021 माँ FNCCI ले National Economic Transformation 2030 बने र विजन पेपर पब्लिश करयो यो पेपर अनुसार नेपाल को एकनामी लाई 2030 सम्मा माँ 100 बिलियन डॉलर पूराणे बने र टार्गेट सेट गरयो रतिश को रोड मैप तायर गरयो नेपाल 100 बिलियन डॉलर को ऊर्थ तन्त्र बनना मा कुने संका स्ऽायन तर यो वनिर हता100 बिलियन डॉलर को ऊर्थ तन्त्र कस रितं पन्ने प्रश्न तापय लाई मात्राण वर रहे ठुला Yukonome इसलाई लागने गर्श यो तार्गेट लाइ पुरा गर्न नेपाल ले चारवडा पैरेमिटर सरुमा बड़ी फोकस गर्नु पर्श अहिलेको ग्लोबल ग्रिन इनिसेटिव माँ नेपाल को पहिचान बनेके याहाको वाटर रिसोर्सेशो हाइड्रो पाउर सेक्टर ले हमरो एकनोमिलाई अरु सबही बन्दा छिटो चलाँना सक्षा येदी कसेले देश बिकास मा पसाडी पर्यो वनो बने यात तत्यो ब्रहम हो यात अग्यान्ता होना सक्षा किनो की यहाका कुनेपनी नधी को यात्रा गर्दा प्रायजस्तु ठुला नधी माँ हाइड्रो पाउर प्लांट निर्माड भई रहे को देखना सक्षा येसले देश को हाइड्रो पाउर सेक्टर माँ प्रकती भई रहे को सब अनने देखाँ छ 6000 वंदा बड़ी खोला नाला भई को नेपाल साथ इसेका लागी एनर्जी सेकिरेटी को एउटा बलियोस रोद बनना सक्षा येसले इनडियार बांगलादेश को कार्बन फूट्प्रिंट लाई धेरेनी कम गरना सक्षा एनर्जी डेवलोप्मेंट को लागी नेपाल ले एनर्जी एनवार्टर रिसोर्चेश डिकेट 2018-28 बने रोड मैप तयार गर्यो विदूत उत्पादन मा अहिले नेपाल आत्मा निर्वर बई चक्या अश 2013 मा 4,289 गीगावाट बिदूत उत्पादन गवाएको थियो बने 2022 आईपुगदा यो बड़े रहा 11,064 गीगावाट सम्मा पुएको श तरह यो बड़ी बयको एनर्जी हामी कीमा प्रवय गर्नेता हामरो देश खो टोटल इमपोर्ट्स को 14.1 प्रतिशत बनेको पेट्रूलियूम प्रोड़क्त लेगो गटेगोश जस लाई बिदूत ले सजीले संगा रिप्लेश करना सक्ष नेपाल को हाइड्रो पावर ले स साउथ एसिया को एक थी आई नोन रिनेबल एनर्जी बाट रिनेबल एनर्जी कंजूम्शन मा परिणत गर्ना सक्ष जसले गर्दा 2004 समा बिश्यवर उत्पादनुने 3.5 प्रतिशत कार्वन डॉक्साइड लाई काम गर्ना सक्ष नेपाल मा हाल एउटी मात्रे एकनोमिक ज निर्माट गर्ना नेपाल सरकारले 22 करोड बजेट चूटियायो सरकारले जुम्ला, पांच खाल, गोर्खा, धादिंग रभ विराट नगर्मा पनी एसिज़ट्स को निर्माट गर्ने भने र योजना अगी सार्यो यो योजना नेपालको निर्यात बड़ाउना रभ्याप पर घाटालाई कम गर्ना अगी सार्ये को थियो, तरह इछेत्र अरुमाँ पानी र बिजुली जडान को अभाब का कारण यो योजना अरू अशफल भायका शन। कुनेपनी देशको एकनोमिक ग्रोध को लागी, ऐसी देट्सले महत्वपुर्ण वोमिका खेलच। 2012 माँ बंगलादेशको आठोडा एक्सपोर्ट एकनोमिक जोन्स बाटा, जम्माँ 6.7 बिलियेंज को एक्सपोर्ट भायको थियो इए आठोडा एकनोमिक जोन्स को निर्माड ले देशको ब्यापार बड़ाउन रोजगार श्रीजना गर्न र लगानी बित्र्याउन मदद गर्च। नेपालको एकनोमिक इस्ट्रक्चर लाई बदलनको लागी इए स्पेशल एकनोमिक जोन्स को बिकास ले ठुलो भूमिगा खेल छ। नेपालमा एसता एसीजेट्स को निर्माड गर्ना बांगलादेशको एसीजेट्स लाई नमुनाको रूप मालीन शकिन छ। नेपालमा फूड इन्सेकिरिटी को प्रमुख समस्या बने के गरीवियो ट्रांस्पोर्ट कस्ने एग्रिकल्चर सेक्टर को सबी बंदा ठुलो समस्या हो। यो सेक्टर ले क्लाइमेट चेंज बाटा बढ़्दो जोखिम को पनी सामाना गरी रहे कोछा। बारत बाटा आयको एग्रिकल्चर प्रड़क्टो प्राइस संग याहको लोकल प्रड़क्ट ले कम्पीटे गर्ना सक्देना। यो प्रब्लम सल्ट गर्ना को लागी नेपाल ले इरिगेशन, रोड अक्सेस रा इफेक्टिब ओल्चल मार्केट्स को विकास करनू पर्षा। इरिगेशन मात्र नवर अजा स्मार्ट इरिगेशन, लोजिस्टिक्स, वेराउजिंग रा पैकेजिंग मा द्यान दिना आवर सक्षा। प्लान्टेशन देखी लिए रा कंजम्शन सम्मको यो इकोसिस्टम लाई आवसरक्ता अनुसार विकास गरे मात्र यो प्रब्लम सल्वोना सक्षा। यो इस्ट्राटिजी अपनाय मात्र 100 बिलियोन डॉलर को लक्षिय सम्मा पुग्ना सजिला हुँँच। किनकी योज सेत्रामा साथी प्रतिशत बंदा बड़ी जन संक्या इन्वर्ब्चन र एसले देशको जीडिपी मा 25 प्रतिशत कंट्रिब्यूट गर्षा। इंटरनाशनल चेन अफ होटल सरुगु विकास तिप्रो रूप मा देखिये पनी नेपाल मा परियोटक बित्रयाउन नसक्नु या परियोटक लाए आकर्सनड गर्न नसक्नु वनेको या हाको पुर्वाधार विकास को कमी नहीं हो। येश का लागी सरकार ले माइस टूरिजम विकास को प्लानिंग गरे पनी ठुला इस्तर का कन्वेंशन अल्स्ट्र थिम पार्क जस्ता पुर्वाधार को कमी ले गर्दा परियोटक आकर्सिद भईरायगा साइनन। माइस टूरिजम लाए बिजनेस ट्रावल को रूप मा लिना सकिन चा। नेपाल माँ टूरिजम प्रमोट गर्ना 2021 माँ जम माँ एक और्वा 26 करोड बजेट छुट्याईगो थियो। 2016 माँ रुआंडा माँ कीगाली कन्वेंशन सेंटर को निर्माड बायो। येसको निर्माड संगेई यो रुआंडा को सबय वन्दा पॉपुलर माइस डेस्टिनेशन बन्यो। रा 2008 माँ एसले 38,45 प्रतिनी दिवीत्रियाउना सफल भायो। नेपाल माँ टूरिजम इनकम ले GDP माँ 1.5 प्रतिसत कांट्रिब्यूट गर्छा रा पर्याटक को थप आगमन संगेई यो बविश्या माँ अजब बड़े को देखना सकिन्छा। पर्याटन माँ आधारित पूर्भादार जस्तेगी, एरपोर्ट्स, ट्रांस्पोर्टेशन, होटेल्स रा टूरिस्ट डेस्टिनेशन को बिकास ले बड़ी खर्चा करना सकने अंतराश्या पर्याटक लियाउना सकिन्छा। अंड्रेड बिलियन डॉलर को एकोनमी त्योपनी 2030 समा इस चारड़ा पेरेमिटर्स और लाइट टॉप लिस्ट मा राखनों पार चा तर फिरी यो नहीं सावई थोप चाहिए हाई ना। नेपाल की GDP के बारे में बात करें तो उस टम पे तो वह काफी कम है बट आगे आने वाले सालों में यह GDP काफी आगे जा सकती है इसके चान्सच ह्टएज हांड़ेड एंटैन परसंट है क्योंकि नेपाल की जो GDP है वह इस मामले में बागी बढ़ सकती है कि वो अभी आईसे आसे अपनी अपनी उलेक्टरिक इस पावर बेच रहा है यह सिर्फ SHE बी इंडिया बेच रहा है है और पिछले साल तक्रीम कोई दस 5- machen billion dollars का अंपनी इलेक्रिकत condome Our Do Salvers सब्क्राइब si ndia को बोपी भी को बात की उम्हा हूँ इनमेग twee देख iyi है है c । अवी बादिश के इंडिश therapies के मामुले में पांढिच्य पीम इंडिया में आई थी और उनने थे की देने और कुछ नेपाल के मिनस्टर से बात कीती है उन्होंने कि हमें लाइड सपोर्ट चाहिए तो नेपाल ने भी आपती जता ही और हां का है कि हम आपको ये प्रजेक्ट देने वाले और आपको ऐलेक्ट्रिक सिटी भी देंगे तो दोगाएं पर हम ये देख सकते हैं कि कि नेपाल काफी सारी चीज़े इसके साथ और भी सेल कर सकता है जैसे कि इन्होंने सरसो का बोला था तो सरसो का तेल ये काफी मातरा में काफी बड़ी तालाद में सेल कर सकते है नेपाल के अंदर दुनिया का सबसे उंचा पहाड़े और इस उंचे पहाड़ की वज़े से लो इसके बारे में रिपोर्ट दिये की होगी, तो यह सारी बात है थी जिसकी वज़े से निपाल के जो जीडीपी है, वो 100 बिलियन क्रोस कर सकते हैं, 2030 तक इनके जीडीपी 100 बिलियन डॉलर्स क्रोस कर जाएगी, और इसके मामले में हमने आप से रिपोर्ट शेयर किया, अगर आ लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, इन चानल को लाजबी सब्सक्राइब कर सकते हैं, आप रोगए